देखो गी, तो अभी हम पढ़ेंगे देटा की पर्डेशन जैसे इसमें क्या होगा अलगलग डेटा गिवन होगे है ठीक है स्टपल लो लो स्टपल के दिची कैसा ठीक है अज़ यह ले लो गार्षित ले लो ता लो तो अलग-लग data किस form में given हो सकते हैं, tabular form में, bar graph में, ठीक है है, pie chart में, अलग-लग देखे हैं, ठीक है, तो इसमें जो पहला question है, direction है, question 1 to 5, study the following table carefully to answer the questions that follow, ये नीचे answer है, उनके लिए, क्या है, एक data given है, data college है और year, मतलब एक साइड ये year दे रखे हैं, ये year से ये college के नाम है पी college है, Q, R, S, T and U, ये number of student है, इसने लिपनी देखा, ठीक है, number of student है, अब मैं देखो, पी college में 2004 में number of student कितने है, 2525, ठीक है, पी college में 2005 में कितने है, भी 2440, like this, अब पी college के बात करो तो ये अलग-लग ES के student है, क्योंके अलग-लग ES के student है, ठीक है, ये data है, अब इन data को कैस स्कूल करना हूँ, आगे question में given होगा, कैसे कैसे क्या करना है, जो पूछा होगा, वैसा स्कूल कर देंगा, अब इसने देखो, क्या पूछाना, first question, what is the percentage increase in the number of students, ये online में लिखार ठीक दे रहा है, जूँ करूँ score, भोलो, इसने देखो क्या मोले, what is the percentage increase in the number of students in college T in the year 2007 from the previous year, ठीक है, college T में 2007 में जिजने सुझने हो, previous year के comparison में कितना percent increase होगे, ठीक है, तो 2007 में T में कितना student है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, तो 2006 में कितने थे, 2100 सी, ठीक है, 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 3.1 3.1 अब देखो केंसे राउट कर लो भी कितना या यह 50 अब आगे सोल नहीं होगा तमया 350 divided by 109 अब 109 को 350 को divided कर लो भी किस से 109 से कितने बजाएगा 3 पे 509 कितना बजाएगा 23 decimal लग गप किया 2 पे जाएगा 218 13 अब कितना बजाएगा फिर एक पे गया 109 अब कितना बजाएगा 11 अब फिर बन पे जाएगा तो 1 पे जाएगा तो हमें 2 डिजित तक लेना है अगर 5 यह फाइल से ज्यादा होता तो थम्हें इंक्रीज करके लिग देता तो answer is 3.21 और कौंस option हो गया option 4 ठीक है तामज़ा ही बात भी सबीको ठीक है बस इस तरह डेटा है इस डेटा वो फास्ट कैलकुलेट करना है और फिर फोड़ा जो पुछे हो गया इसनी बात है ठीक है अब जो को next question सारु को प्लेस्ट कुछिए हम अब आपको बच्चों की तरह ऐसे लिखके अड़ नहीं करना है सीदा थीक है अभी दो जार तालिस ऐसे नहीं लिखना है 2042 300 2400 ऐसे नहीं लिखना है अब देखो सीदा ऐसे smart work करो कैसे 2000 कों से कुछ है पांच में तो देखो 2000 2000 2000 सब में 2000 एना तो 6000 कर थाउजन तो सीदा ही होगा को बचना है अब मैं 1000 प्लेस वालिक का एड कर ले और अब में 100 प्लेस वालिए आइड कर लो देखो पहले में क्या है 100 पर 0 है 300 300 400 700 700 200 900 इसमें नहीं 900 एक 100 और ताउजन होगया ठीक है 900 प्लेस 100 अब 10th place add कर लो, 40, 40, इसमें कुछ है नहीं, इसमें भी नहीं, इसमें भी नहीं, इसमें 90, 40 plus 90, 30 plus 20, 150, ऐसे add कर लो, ठीक है, ताकि गल्टी की chance भी नहीं रहेंगे, 13,140 फोटल लंबर उसको बेंट है, तो ठीकुलेशन भी हमारा fast हो जाएगा, ठीक है? समझा ही बार? अगला देखो भी, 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 question third, what is the average number of students in all the colleges together in the year 2004, round off to the nearest integer, ठीक है? अब राउंड ओफ कर देगे, हम exact value नहीं आएगे, decimal में इसके बास round off कर देगे, ठीक है? अब इसने कुछे average पूछले, what is the total, what is the average of the total किसा? अगला, all students together in the year 2004, 2004 में जितने भी college है ना, उन सभी को add करेंगे, और उनको average निकाल देगे, average मतलब कितने, 2004 में कितने college है, 6 college है, जो total higher उसको 6 से divide कर देगे, average हो जाएगा हमारा, ठीक है? पहले इसी तरके से add कर लो, 2004 के, देखो 2,000, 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 कितना हो गया टोटल ही साथ दबाग रिंचे 13670, 14670, 2004 में ये सारे कॉलेज में इतने सुड़ेंट थे हैं, पर इसने पुछा, एवरेज नंबर कितने हैं, तो एवरेज कितना हो जाएगा, एवरेज नंबर आफ सुड़ेंट, इन 2004, इन अल कोलेज, ठीक है, तो टोटल ही 13670, कितने कोलेज एक दो तीन चाहर पाच से 6 है, तो 6 से दिवाइट कर लो, ठीक है, एड़ेट नहीं आएगा, इसने बुला नेरेस इंटीजर के पास से कर लो, 6 हो जा, 12166 जा, 12, again, sorry, 12 कितना हो जा, 4, 7, 6, किस पो जाएगा, 6, 32, ठीक है, 50, अब कितना, 6, 8 जा, 48, 2, 0, अब decimal लगाओं, वोट कितना में जाएगा, 6, 3 जा, 6, 3, 2, 2, 2, 7, 8 के आँस-पास कौन सा option है, option यह ही है, 2278, option D वाजाएगा, 2200, 2278, is the right answer, ठीक, option 5, ठीक है, ठीक है, और सभी question के answer, वर्क्षिट के लास्न गिवन भी है, ठीक है, ठीक है, आँस-पास्टिक मत करना, option फिचे option लिखे हो ले है, मैरे काने का मतलो, देख लेन जैसे, आपको शुक्त करना हो, ठीक है, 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 पूल लियांक उल सुलिंठ डार्द है है, है, है जा वोलो है, ओन डार्ट tre प YOU logTHY है, इतने परेंने सुल प्र्सेंटेजी को सोल रहें प्रेंट करें पी कलेंद में कितना ंगला में नियुल सब आपके कुई-सा, घिंतिर अ भर प बासव है करें देखो इस अप्रोक्शमेटली फाइंड आउट करना था पी में 2008 में कितने स्टूडंट है तो फाइब फॉर जेवर और पी में सारे एयर्स है उन में स्टूडंट कितने तो इनमें आड कर लो कहले पी में ओल इस में कितने हो जाएंगे देखो दो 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 यह सीदा बारा जार पी यह होगे सीदा आट कर लेंगे अभी 500 600 700 800 800 800 800 800 600 और यह कितना हो जाएंगे अब इसने क्या बोला है यह इसका कितना परसेंटेज है यही बात थी ना 2540 13780 का कितना परसेंटेज है परसेंटेज के लिए बात श्रीका बंशल कर लोगी इवन नमर दो से काट लेतें इसको ठीक है। तू 6 जा वन बचा टू 8 जा बचा तू 9 जा खेंगे अब have cancel out होगे का यह तो नहीं होगा तो जीसे भी नहीं होगा किसे से भी नहीं किसे भी नहीं होगा तो देखो 689, कितना उचा 1, यहां कितना उचा 1, यहां कितना उचा 8, 11 अचा के पास, पर 0 करी किया, अब 10 पे जाओंगो, अर्शा 9 पे जा रहे क्या, तो 64, 8 पे जाओंगो, चेक कर दो हुँँँँँँगों, अब देखो 17, 19 ऐसा दे रहे का होता न, फिर तो मैं और आगे इसको डिवाइड करके चेक करता, 18 के बाद 17, 19, 25, 18 के बाद रहे हैं, यह 23 है, यह 11 है, तो मतलब आगे चेक करने की जरूर्दी नहीं है, ठीक है, अगर जैसे 17 भी होता है, अब 19 और तब मैं देखता है, 18 पॉंट कितना आ रहे हैं, क्या 5 से जादा 18.5 है, तो 19 आप्शन करते हैं, यह 18.4 तक होता है, 18 यह अगर वैसा ओप्शन नहीं होता है, तो दो सिस्क्राख से जो 18, इतना यह सॉल करो, टाम शेंव करो, ठीक है, अगला ना कोशन करो, जैपर, अगला प्शन परो, जैपर, जैपर, डीक होता है, तो जो नबब आप्शन करो, अनब ओ अच्छन है, तो जो यह तो जो जो सब्सक्राइब तब 2006 और 929 में ठीक है जब रेशियो निकालना है कौन से कॉलिज लेने है S और U और सुडेंट 26 और 2009 के S में 26 में कितने सुडेंट अभी S में 26 में 2250 नहीं से 2180 में नहीं ये ना S में 2250 और 9 में कितने भी 2480 ये दोनों आड कर लेंगे 2480 और U में कितने U कॉन सा भी Last वला U है ना ये So U में 26 में कितने भी 2260 और 2009 में 2440 अब इसने वो लाइं इसका और इसका रेशियो निकालना है इनको आड कर लिए आमने आड कर लो इतना है बजीरो 8 पक 13, 4, 4, 7, 4 अब कितना है ये ओज़ दर इनको रिजियो निकालना भस Cancel out करो आगी Cancel out होगा निजिया अजय को option 1st आगे आँ सा ठीक है 473 और इसका 470 Option 1 इसका ठीक है Yes question 6 के लिए data read करो question 6 to 10 के लिए data given है ये bar graph given है ठीक है ये इसको bar graph बोलते है ठीक है देखो in the following graph student passed in five years from 2001 to 2005 from the two schools A and B are given दो school A और B 2001 से लेकर दो जार पास ते इतने बच्चे पास हो है वो data given है में on the basis of this graph answer the following question इस graph के उपर ये question को solve करना ठीक है तो देखो और student एक कौन सी line school A को represent करें कौन B को जैसे line है दो अब line के उपर ऐसा ये triangle सा ये ऐसा टेड़ा ये rhombus सा बना वो ये कौन सी school को represent कर रहे है भी A को और ये square बना वो ये B को represent कर रहे है ठीक है ये line A को ये B को तो इसमेरा देखो बीच में data है तो थोड़े से data एक बार ना बार बार ना देखना पुड़े हम data starting में लिक लेको पहले देखो 2000 A school A school B 2001 2002 कितना पास पेगा रहा है 3 4 और 5 ठीक है अब देर को ये बताओ कि 2001 A school में कितने student अभी देखके लेका 250 हाँ अब देखो ये line है ना A वाली तो ठीक है ये B कि है तो ये किसके सामने 250 कितने student है 250 और B में कितने है 2001 में 200 हाँ अब देखो ये बात जाना रखने क्या कि देखो यहाँ अगर इसने देर रखा था देखो मैं सब्जाता हूँ इसमें अब देखो ये बात जाना रखने क्या कितने है 190 तो मतलब यहाँ गैप कितना हुआ अभी 20 के गैप हो ना अगर इसके बीच में कोई वैल्यू रख्था जाएगा तो यहाँ 10 उपर होगा 10 नीचे हो जाएगा तो यहाँ 190 प्लस 10 कितना होगा 200 अगर यहाँ पे कोई वैल्य है अब देखो इसी में रहें किसके शापने ऐप अब देखो यह बात जाए ना करहा दोने में के बीच में यह आगें अब दो पे देख लो दो में ए स्कूल की यह है ए स्कूल में सेम कितने है दो सो इसके सामने बिलकुल यह है अब यह कितना था देखो अब यह नहां तो थर्टी है और नहां हाफ है तो इन दोनों दो सो दस और दो सटीस के बीच का कितना हो जाएगा दो सो बीस और दो सो बीस 20 20 का कितना ωहेगा 225 यह कितना है 225 ठीक है अब देखो 233 का लिए जोते हैं एक का डेटा कितना है इसी के सामने तो यह सेम 225 लिख लो और इसमें कितना हो जाएगा अब देखो 270 है क्या नई 270 से उपर हाफ से नीचे मतलब 275 है खना भी ठीक है 275 अब इसने क्या बोला है और हाँ इसके लिखे टीन तक लिखे चार के लिखो टेखो 2004 में कितना है देखो A school में कितना है 300 बिल्कुल half में है 300 और B कर कितना हो जाएका 250 250, 5 में देख लो गी, A में कितना है, 250, इसमें 180, 190, 210 के बीच में 200 पी होगा ना, 200 होगा ना, 200 होगा ना, ठीक है, अब मैंने डीटा लिख लिख लिए, अभी वज़ सिर्फ पोड़ो, कहीं addition, subtraction जो करना है वो करो, आप में confusion नियो भी बार बार देखना है ना, अब पहले क्य जो करेको, what is your total number of student passed from both the schools during 2002 to 2004, 2002 से लेके 2004 तक, दोनों स्कूलों में कितने पास हो, मतलब 2002 से लेके 2004 तक, दोनों स्कूलों में कितने पास हो, तो ये student पूचा इसने, ठीक है, 2002 से लेके 2004, फिर ये सारे बच्चे है ना, दोनों स्कूलों, तो इन सब को add कर दो, answer, कितना होग अगे एसे हैं बडिशों अगे, अगे बच्चे सो, सार्फों पचा आस, 1475, इन सब को add करो, तो 1475 अगे, तो option B, second is right answer, ठीक कि भी, पूर्ष मसम्री और फिर निख्योघ नहीं तेखमे को सब्सक्राइख करना से अपसर्तिय घर फिर किसे सब्सक्राइख में पांच में दौनों में कितने पास हुए है, बी में भी दो जार तीन और पास में कितने पास हुए है, वो निकालो, अब देखो, दो जार रहे है, के में दो जार तीन में कितने पास हुए है, दोसो पचिस, और पांच में कितने हुए दर, दोसो पचास, इसी ज़र के बी में क कितने में 233 में 275 और 255 में कितने पास होएं भी? 200. 475, 475. रेशयो कितना आगे इनका? 1 is to 1. दोनों को रहा तो. रेशयो कितना आगे इनका? 1 is to 1. और 25. ठीक है? समझा रही ही बाद? मैं वही तो कहा रहा हूँ, को समझो कैसे करना? इसने बोला है, रेशयो कि नंबर और 255 में कितने पास होएं और 255 में कितने पास होएं और 255 में कितने पास होएं उनका रेशयो चीए हैं. अब देखो भी, next question. The average of students passed from the school B during 2002 to 2004, 2002 से लेके 2004 तक फीए में, average कितने पास होएं? 2002 से लेके 2005 कितने पास है? 4 तक, 2-3-4, 3 years. इन तीन सालों में कितने पास होएं? इतने पास होएं? तोल कितना होगा है? अब 2 ब्लस 2 ब्लस 6, 6 ब्लस 750? 750 लोग तोल पाज होए है. अबरेज कुछ हैं इनका, अबरेज तो कितने साल, तीन साल है, तो तीन साल है, तो तीन से दिवाइड करें तोल को, फांसर इस 250. ठीक है? अब देखो भी, नाइट से दो, नाइफ कुछन, देखो देखो, टोटल नंबर ओफ स्टूरेंट पास्ट पास्ट रूम बोथ बोथ स्कूल्स दूरिं दे होल पीरिड, 2001-2005, दोनों स्कूलों में, पूरे, कितने पास हुए हैं, तो ये सारी वैल्यू आड करके लिए तुन 2001 से लेके पांस तर, पूरे डूरेशन में, दोनों स्कूलों से कितने पास होते हैं, तो इंसर को एड कर लो, दोनों को एड करके आज़ेगा, उनसर कितने होगे, 211,100, 1175 तो ये होगे, और ये कितने हो, 216,810, 11150, अब तो एड़ करके, 111,12, 222, 237, 2223, 247, 223, 275, 1275 2375 1250 अची यह गल्लव किया? हाँ, 1500 लफ कर दिया होने की 1200 लफ किसा रहे, ठीक है? जैको अगला को शूट अब इसने पुछा थे को 10th question the find the ratio of the maximum number of students passed in any year during the whole period from 2001-2005 पूरे साल में दो जार इसे लेके दो जार पास में maximum number of students कितने पास में from school A and from school B अब school A में पूरे इन 500 साल में किस साल में maximum number of students 2400 उसका इसने बोला ना find the ratio of maximum number of students उनका ratio निकालना किसका maximum number of students A में होए और maximum number of students B में होए B में कौन से साल में maximum number of students 25 ना 2300 इनका ratio निकालना से बच अब 25 से दो ने cancel out हो जेंगे 25 से आज़ेगे 12 पे यह 11 पर 12 पे जाएगा है 14-13 जाएगा ना 12 यह 11 पर 12 इसे 11 कोई option निये and none option 5 आज़े and none ठीक है? option 2 तिरेक है and none of these यह जा नए खना है कई आए आए यह से पी स्ट्रीवरों एको आपना हा ए and none of these ठीक है? ठीक है? ठीक बात है, समझा आएई? ये सर चलो विल्दा पूशन देखे तेम रेस कर दो भी नोट कर ले सेकने जा रेको भी मारा नेक्स कॉश्शन कॉश्शन गिवने कॉश्शन 11-15 के लिए और क्या डिर्फिन देखो study the following graph, इस फ़र graph ये क्या कियो है नहीं, carefully to answer the questions that follow, average monthly expenditure of an organization under various heads, एक organization उसका monthly expenditure कितना होता है, वो given है, ठीक है, अलग लग heads में ठीक है, अब देखो, उसका total expenditure होता है, उस organization का, 18,50,000, एक महीने का, ठीक है, अलग लग पे, अब ठीक है, अब 18,50,000 का salary to staff देने में कितना जा रहा है, 20%, बतला 18,50,000 का 20% उसका खर्चा हो रहा है, वो salary to staff में जा रहा है, transport subsidy जे रहे है, मतलब जिसे care बगारे के facility हो गए, यह सब जे रहे हैं, उसमें 10% खर्चा जा रहा है, ठीक है, water expenses जो भी खर्चे होते हैं, उसके 11% उसमें खर्चा जा रहा है, canteen subsidy 8%, loan to staff 18%, तो इस तरीके से percentage वाइस दे दिया, यह total percentage वाइस है, तो maximum total value कितनी होगी, 100 होगी, ठीक है, तो 100 total value है, और वो total 100 किसके एकोला, 18,50,000 के एकोल, ठीक है, अब देखो, अब इस type के question है, अब जैसे question करेंगे, अब मैं जैसे question के साथ explain करता हूँ, कैसे approach करेंगे, कि हमारी calculation fast हो, देखो, what is the amount spent on transport subsidy and canteen subsidy together, जो transport subsidy है और canteen subsidy है, उन पे दोनों पे मिला के कितना amount spent किया है, ठीक है, तो अब transport पे कितना किया अभी, 18,50,000, ट्रांसपोर्ट subsidy पे 10%, वने फाई जोलो जोलो किया है, ठीक है, और canteen पे percentage पे कितना किया अभी, 8%, ठीक है, अब एक तो आप ऐसे करो गए, 18,50,000 का 10% निकालो, 18,50,000 का 8% निकालो, उनको add करो, इस अच्छा percentage तो दोनों का same है न ये, आप सिधा 18% निकाल दो, किसका, 18,50 तो दोनों का 18% निकाल दो, एक step में calculation हो जाएगा, ठीक है, इस से भी जल्दी कैसे करना है, इस से भी जल्दी देखो, एक तो आप ऐसे लिखो, आप ऐसे लिखो, आप ऐसे लिखो, आप ऐसे लिखा, 18,50,000 कितना, 18%, ऐसे सोल किया हुआ, है ना, ऐसे भी नहीं करना, और प अच्छा हुआ, 100%, और एक्ट्वल में कितना, 18,50,000, तो देखो, अगर 100% की वैल्यू यह है, मतला 100 unit की वैल्यू, 100% इस लिखा, 18,50,000, तो 10% की वैल्यू कितना होगा, 10 से भी ज़िखो, एक लाग पिचाग सी जाए, और 1% की वैल्यू कितना हो जाएगा, 18,50,000, ठीक है, क्योंकि आप जब भी देखो, मैं अगर यहां, हाँ, देखो भी, अब देखो, अब हमेशा इसका कैसे वैल्यू को 10% निकाल लोगा, जैसे मैं यह से निकालता इसका, यह 18 है, इसका इसका 10 निकता, तो 1-0 यह खतम हो जाती, 10% निकाल लोगा, जब हमेशा, 1-0, एंड होग 100% निकाल लोगा, तो 1-0 यह खतम होगी, ठीक है, तो इसका सीधा 1% लिख लोगा, कितना है, 18,500, 10% कितना है, 1,500,000, ठीक है, तो देखो, मैं यहां लिखेता हूँ, इन दोनों वैल्यूस को, तो कोशन हमेशा न, इसी अप्रोज से करेंगे, मैं इस टाइप लोगा, अब इसने पूछा क्या था, देखो, amount spent on transport, subsidy and canteen, subsidy together, transport और canteen पे कितना खर्च किया है, तो, transport पे यह 10, canteen पे 8, यह 8 इन दोन, 18,50 कही है न दोनों, तो total खर्चे कितना होगा, 18%, अब मिरको 18% की value निकाल लिए, मिरको 1% की value बदा तो, मुसको 18 से multiply कर दो गया तो, या मैं कैस कर सकता हूँ, 18% को ऐसे लिख सकता हूँ, 20-18, sorry, 20-2 कोई दिकत नहीं, अब 20% कैसे होगा, 10 का double कर दो, 1,50,000 का double कितना हो जाए, शिज़ा double कर दो, 0,00, 5 की एक बंद, 5 to the 10, carry 1,8 to the 16 plus 1,7, 2 into 1 plus 3, 3,70,000 ठीक है, और 2% है, 1% का double कर दो, 2% हो जाएगा, अब वो ही ती, यहा साथिस जार हो जेगा, 18 का double 36, 500 का double 1000, साथिसो जार, एक जार, साथिस जार, या इसमें एक 0 खतम कर दो, बैस, अब इसमें से माइनस कर लो भी, जा होगा, फिर लंबा जा रहा है, दो प्रजार, साथिस जार, अब भी आकर देखियो, नो कुछ नहीं, तीन लाग, साथिस ज अब यह easy कब लगेगा, यह easy तब लगेगा, तो calculation mind में जाता करोगा, साथ साथ, हर जेगे pen नहीं उठाना, अब मेरे को इसका double करना था, माल लो, इसका 10% है, इसका 20 कैसे करोगा आप, इसका 20 करोगा तो, देखो, एक लाग, इसको माल ले, एक लाग, पिचैसी जार, इसको एक लाग, 80 जार, 5 जार में अलगलग, इसकादा कर दो, एक लाग गरे, एक लाग, पिचैसी का double कितना होगा, 3,60, और 5 का double 10 होगा, 3,60, तो इसका कर नी तब देखो, एसको में प्लाइशिन करने है, तब easy पड़ेगा, ठीक है, थीक है, अब पार, अब देखो second question, यह इस तरह इस अप्रोच को अप्लाई करो, अब स्टार्टिंग में ऐसे लिगएगा भी इसमें वो लग रहा है टाइम पर बहुत इजी हो जाएगा आपके लिए लंग इनद्र शतो priced है देखो भी देखो, what is the difference between the expenditure on salary to staff and that on loan to staff जो salary to staff दिया और loan दिया है, उन दोनों खर्चे में difference कितना है अब actual में आप सेली to staff में कितना खर्च भुए है 20% और loan देने में कितना खर्च हुए है 18% है ना तो अब 20% किसका है? 18,50,000 का 18% कि इसका 18, MB आफ मैं पहले यख़ा निकलूँगा यख़ यख़ पहले version 2, 2029 १ा कि नोइ मिआने 18 कि इसका 2 % निकल दो इसका 8,Off Ñ क्यूär कि यख़ tá 8,02,000 यख़, 25,000 के 20% है 8,00, 10,000 4 राख और 15,000 ता थीक है तो और वो ब्रेक करके multiply कि एकरो mind में. 18,500 को 18,000 प्लस 500 लिकलो. 18 का double कितना होगा? 36,500 का double एक जा. 36,000 प्लस दमन, 37,000. 37,000 है क्या option? नहीं. नहीं हो का option, none of these are. 5 हो जाएगा. तो ऐसे calculation करना है fast. तब ये जेदे help करेगी. थिक बात है? तो smart work करना सीकों ना कि hard work करो हाँ जी पढ़े आके 13 question देखो क्या वोले दे amount spend on medical to staff is what percent on the amount spend on salary जो salary पे spend किया है वो medical पे खर्चा करा है जो हाँ sorry amount spend on medical to staff अब वो कितना परसेंट है salary का ठीक है अब medical to staff कितना परसेंट दिया था भी 6 6% और salary to staff कितना था 20% अब देखो यह किसका 6% है 18,50,000 दर का अगर मैं यह आपर लिख भी देता ना देखो 6% किसका 18,50,000 दर का 20% किसका 18,50,000 दर का medical to staff तो 6% 4 का है ठीक है smart work कभी smart होगे करना है ठीक है तो सिदा हमें value की जुरूद ही नहीं पड़ेगी 6,20% निकालना है तो multiply 100 कितना आगे 30% answer ठीक है option A ठीक है अब यूँ मुझ पहले भी 6% का निकालो फिर 20% निकालो 6% और 20% सेम ही है तो 6 upon 20 into 100 30% ठीक है 4th question देखो sorry 14% देखो what is the amount spent on telephone telephone पर कितना खर्चा हुआ है telephone पर कितना percentage हुआ है 15% तो देखो 15% को कैसे लिख होगे आप 15% को मैं ऐसे लिख सकता हूँ 10% plus 5% क्यों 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 मेरे को पता है 10 की value तो यह सिदा और 5 की value एक को 5 से multiply कर देंगे ठीक है तो 10 की value कितना होगे एक लाख पिछ असी जार और 5 की निकालने के लिए यह तो 10 वाले को आदा कर दो यह एक वाले को 5 से multiply कर दो ठीक है 18,500 गुना 5 कर दो देखो 18,500 कितना होता है अब सिदा multiply कैसे करना है 18,500 गुना 5 कितना होगे 25,500 गाले कितना हो इसमें नाइजी टो जन 50 गुना 5 गड़ कर दो 005,008,272,500 टो आसे हम इसाओ calculation करो multiply break करके किया आपरो easy होता है ठीक है जल्दी होगा मतलब 2,077,500 option कौन सा होग है भी? 3rd? जलो भी last question देखते है और आज का last question बाकी कल करेंगे कल यानि की Monday को करेंगे कल test होगा भी आपको ratio and proportion ठीक है? या allegation कहले लेढ़ा? allegation and ratio and proportion कट रही हो जाएगा? ज़िछ अट बकुल अटलकी इसे दाइम क्लास ताइमिंगे, ओके ओनलाइन, हम्में ओनलाइन टेस्ट अपनोर कर दूँगा, आपके लिए इसमिंगे, ठीक है, चलो भी लास्ट कॉर्शन देखो क्या गिवन अभी, what is the total expenditure on electricity and water together, electricity और water पे जोनों पे कितना खर्चा हुआ अपके जाके, ठीक है, electricity पे कितना हुआ है, आँ ही electricity, यह रही 12%, और water पे 11, तो तो टोल कितना हुआ है, 23, अब 23% को कैसे break कर लो, 20% plus 3%, ठीक है, 20 तो इसका double हो गया, ठीक है, अठारा जाए, एक लाग फिचासी जाएंग टबल, 10% हैंगो, 20% इसका double हो गया, कितना हो गया, 3,37, तो गया अग से सर्ट कितना हो गया? 3,nan फ्ये कितना होय गया गया? 555,iltर, 555 जाए जाए, जहिएचाएगा जाए ? तो आज के लिए इतना ही फुई डाउट होता हुआ